हेलो माय डियर स्टूडेंट, आज आपका स्वागत है। आज हम इस टॉपिक को पढ़ते हैं बड़ी गहनता के साथ में। तो देखो होता क्या है, इस चैप्टर के माध्यम से आपको अगर इज आर एम आज तक क्लियर नहीं हुआ है या कहीं पर नहीं हो पाया आपका क्लियर, तो मैं ये श्योरिटी लेता हूं कि आप इस वीडियो को देखने के बाद में इज आर एम को कहीं तक भी नहीं छोड़ोगे, ठीक है। क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी जब भी क्या आ जाए व्हाट नहीं लगाते, व्हाट नहीं लगाते। हेलो माय डियर स्टूडेंट, आज आपका स्वागत है। आपके एक टॉपिक है बड़ा विशेष जिसका नाम है इज आर एम, जो कि वर्ब टू बी के अंदर आता है। आज हम इस टॉपिक को पढ़ते हैं बड़ी गहनता के साथ में। तो देखो होता क्या है, इस चैप्टर के माध्यम से आपको अगर इज आर एम आज तक क्लियर नहीं हुआ है या कहीं पर नहीं हो पाया आपका क्लियर, तो मैं ये श्योरिटी लेता हूं कि आप इस वीडियो को देखने के बाद में इज आर एम को कहीं तक भी नहीं छोड़ोगे, ठीक है। और आप इसमें पहचानना सीख जाओगे कि इज आर एम में कैसे कैसे वाक्य आते हैं हमारे सामने। अब ये आया कहां से निकलकर, इसका इतिहास जान लेते हैं। इसका इतिहास ऐसा है कि verb to be, verb to be का मतलब होता है किसी भी चीज का होना। क्या करना? होना। तो कहने का मतलब है आपने एक लैंग्वेज देखी होगी जिसमें ज्यादातर प्रयोग करते हैं कि कहते हैं ना सऊदी अरब वाले कि वल्ला हबीबी तुम लड़का होती। तो कहने का मतलब मेरा क्या है कि तुम लड़का हो। मैं एक बात आपसे कह रहा हूं कि तुम लड़का हो, ठीक है, तुम लड़का हो। और दूसरा क्या है कि तुम लड़का होती, तुम लड़का होती। तो देखो दोनों बातों को कंपेयर करके देखा जाए तो दोनों में एक ही बात कॉमन बताई जा रही है, लड़के की पहचान, ठीक है। तो हम पढ़ते हैं, आज आपका टॉपिक है इज आर एम, जो कि टेंस के अकॉर्डिंग बिल्कुल नहीं आता, ये आता है किसके अकॉर्डिंग, सेंटेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो सेंटेंस में आज हमारा टॉपिक है हेल्पिंग वर्ब से कौन सा है, इज आर एम। तो होता क्या है इसमें बच्चों, इसमें होता ऐसा है कि जैसे कहते हैं कि तुम लड़का होती, ठीक है, तुम, तुम लड़का हो और तुम लड़का होती, तो कहने का मतलब है इसमें क्या है, ज्यादातर लड़के की पहचान बताई जा रही है। या मैं कहूं तुम लड़का हो या मैं लड़का हूं या वह लड़का है, तो इसमें क्या है, इसमें केवल पहचान बताई जाती है इज आर एम के प्रयोग में। तो हम बात करते हैं अब आगे की थोड़ी सी।
तो अगर हम बनाते हैं इनको, ठीक है, तो वर्ब टू बी तो थी हमारे पास, हमें जरूरत इज आर एम की क्यों पड़ी, हमें ऐसी क्या जरूरत आके पड़ गई कि हमें इज आर एम का प्रयोग करना पड़ गया, ठीक है। तो हमें जरूरत यह पड़ी थी कि जब हम देखते हैं कि इज आर एम का प्रयोग ना करके जब हम इसको बनाते थे कि तुम लड़का होती, तो होने का होता है बी, होने का क्या होता है बी, तो तुम की होती है अंग्रेजी यू, और उसके बाद में लड़के की होती है यू, और होने की क्या होती है बी, यू बी, और उसके बाद लड़का यू बी अ बॉय या यू बी बॉय, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इसमें थोड़ा सा यहां पर चेंज करूं, मैं इसे कह दूं तुम की जगह पर यहां पर हमने ले लिया मैं, क्या ले लिया मैंने, मैं, कि मैं लड़का होती, तो फिर मैं इसी का यूज करूंगा, I be boy, I be boy. उसके बाद अगर तुम की जगह यहां पर वह आ जाए, क्या आ जाए, वह, अब इसको मैं कैसे बनाऊंगा, तो he be boy, he be boy. तो इसी समस्या से निजात पाने के लिए प्रयोग किसका आया, इज आर और एम का। इसी समस्या से पीछा छुटाने के लिए इज आर एम का प्रयोग आया, ठीक है। अब हम करते हैं इज आर एम का प्रयोग, ठीक है। इज आर एम के प्रयोग में सबसे पहले आपको जान लेना है कि ये जो प्रयोग है ये टेंस के अकॉर्डिंग नहीं है, ये सेंटेंस के अकॉर्डिंग है। और इसमें भी हम दो प्रकार के सेंटेंस, पहला जिसका नाम है असर्टिव और दूसरा जिसका नाम है इंटेरोगेटिव, इन दोनों को पढ़ने वाले हैं। असर्टिव इसके दो पार्ट होते हैं, नंबर एक होता है अफर्मेटिव, नंबर दो होता है निगेटिव। और जो हमारा इंटेरोगेटिव है उसके भी दो पार्ट हैं, नंबर एक है यस नो टाइप बोल देते हैं और दूसरे को बोलते हैं डब्ल्यू एच टाइप, या मैं अपनी भाषा में बोलूं तो नंबर एक को बोलते हैं सिंगल इंटेरोगेटिव और दूसरे को बोलते हैं हम डबल इंटेरोगेटिव। अब हम इन्हीं के बारे में आज आपको बताएंगे कि इनको आप कैसे चुटकी बजाते ही मिनटों में ऐसे सॉल्व कर लोगे। एक बार बस इस वीडियो को देख लो, ठीक है। हमारा प्रयोग है इज, हमारा प्रयोग है आर, हमारा प्रयोग है एम। ये वर्ब टू बी के ही पार्ट हैं, ये वर्ब टू बी के ही पार्ट हैं। कौन कौन से, इज, आर और एम। ये कौन सी वर्ब के, ये वर्ब है वर्ब टू बी के ही पार्ट हैं, ठीक है। तो ये वर्ब टू बी के पार्ट हैं, पहला है इज, दूसरा है आर, और हम तीसरे की बात करें तो तीसरा होता है हमारा एम। तीसरा क्या होता है हमारा एम। तो ये वर्ब टू बी के पार्ट हैं इज आर एम। इज माने होता है, इसका मतलब जान लेते हैं, इसका मतलब होता है आर का मतलब होता है हो और एम का मतलब होता है हूँ। तो आपको ज़ाहिर सी बात है, हम सीख रहे हैं इंग्लिश की ट्रांसलेशन बनाना। तो हमें पता लग चुका होगा कि ट्रांसलेशन में इंग्लिश में बनाते हुए तो हम हिंदी को चेंज करके लाएँगे। तो हमें पता लग रहा है कि हिंदी में ये है, हिंदी में ये हो और हिंदी में ये हूँ के नाम से आपको मिलेगा ही मिलेगा। अब हम बात करते हैं इनके पहचान की। तो पहचान के लिए आप लिख लीजिए, कॉपी पेंसिल हाथ में रखो, उसके बाद आप लिखना शुरू कर दो मेरे साथ साथ। क्या है पहचान? हिंदी के इन वाक्यों के अंत में, किसके में? हिंदी के इन वाक्यों के अंत में, हिंदी के इन वाक्यों के अंत में। प्यारे बच्चों, इतनी बार दोहरा देंगे इस बात को कि आपको पढ़ते पढ़ते याद हो जाएगा। हिंदी के इन वाक्यों के अंत में, हिंदी के इन वाक्यों के अंत में, हिंदी के इन वाक्यों के अंत में क्या आता है? हैं। क्या आता है? हैं। क्या आता है? हूँ। क्या आता है भैया? हूँ। क्या आता है आपका? हो। हिंदी के इन वाक्यों के अंत में हैं, हूँ, हो आदि शब्द पाए जाते हैं। वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। हिंदी के इन वाक्यों के अंत में क्या हैं, हूँ, हो आदि वाक्य आदि शब्द पाए जाते हैं, वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। हैं, हूँ, हो क्या होते हैं? पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। वो वाक्य, वो वाक्य किसके कहलाते हैं आपके? वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। वो वाक्य किसके कहलाते हैं हमारे? इज के। वो वाक्य किसके कहलाते हैं? आर के। किसके कहलाते हैं हमारे वो वाक्य? एम के कहलाते हैं। वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। अगर मैं एक बार पहचान दोबारा से बताऊं, हिंदी के जिन वाक्यों के अंत में हैं, हूं, हो आदि शब्द पाए जाते हैं, वो वाक्य मेरे भाई किसके कहलाते हैं? इज आर एम के कहलाते हैं। ठीक है, ये पहचान इसकी याद रखना आप। उसके बाद कह रहा है इज आर एम प्रयोग के नियम। तो इज आर एम का प्रयोग कैसे कैसे करते हैं? पहला नियम, पहला है हमारा इज. तो इज का प्रयोग, किसका प्रयोग? इज का प्रयोग, इज का प्रयोग इज का प्रयोग किसके साथ होता है? एक वचन कर्ता के साथ हम इज का प्रयोग करते हैं। किसके साथ भैया? एक वचन कर्ता के साथ हम इज का प्रयोग करते हैं। एक वचन कर्ता के साथ हम किसका प्रयोग करते हैं? हम एक वचन कर्ता के साथ में इज का प्रयोग करते हैं। दूसरा है हमारा क्या? आर. क्या है हमारा? आर. आर का प्रयोग, आर का प्रयोग, आर का प्रयोग हम करते हैं बहुवचन कर्ता के साथ हम आर का प्रयोग करते हैं। आर का प्रयोग अभी एक वचन था, अब आ जाएगा आपका बहुवचन। बहुवचन, बहुवचन कर्ता के साथ, बहुवचन कर्ता के साथ हम आर का प्रयोग करते हैं। बहुवचन कर्ता के साथ हम आर का प्रयोग करते हैं। और तीसरा है एम, तीसरा है भैया हमारा एम। तो एम का प्रयोग समझ लेते हैं। तीसरे है एम का प्रयोग, एम का प्रयोग, एम का प्रयोग किसके साथ करते हैं? एम का प्रयोग करते हैं ओनली आई के साथ। एम का प्रयोग बच्चों करते हैं केवल आई के साथ। एम का प्रयोग बच्चों केवल करते हैं आई के साथ। इतनी बातें क्लियर हुई। हे, इसे पढ़ रहे थे इज आर एम क्या होते हैं? वर्ब टू बी से निकलकर आए हैं। बात क्या है? बात बताते हैं। इज माने है, आर माने हो, एम माने हु की। टू बी के तीन पार्ट होते हैं, इज, आर और एम। इसमें बात करते हैं पहचान की, तो पहचान होती है हिंदी के इन वाक्यों के अंत में है, हूं, हो आदि शब्द पाए जाते हैं, वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। उसके बाद इज आर एम का प्रयोग देख लेते हैं। इज का प्रयोग किया जाता है एक वचन कर्ता के साथ। इसका प्रयोग करते हैं एक वचन कर्ता के साथ। अगर आपको नहीं पता एक वचन कर्ता किसे कहते हैं, आपको नहीं पता बहुवचन कर्ता किसे कहते हैं, तो आप मेरी नाउन वाली वीडियो देखकर आ सकते हैं। तो हम बात करते हैं इसका प्रयोग एक वचन कर्ता के साथ, आर का प्रयोग बहुवचन कर्ता के साथ, एम का प्रयोग हम आई के साथ करते हैं। इतनी बात क्लियर हुई। नेक्स्ट पेज पर चलें। आप इस बात को क्लियर कर लो, देख लो, इसे उतार लो, देख लो आप उतार लो, ठीक है। जो भी समस्या है वो मैं आज क्लियर करा के दूंगा आपको। जो भी आपको इससे सेंटेंस में इज आर एम वाक्य बनाने में आज के बाद आपको कोई भी तकलीफ नहीं होने वाली है। आज मैं आपके पूरे इज आर एम को क्लियर करा के जाऊंगा यहां से। आगे चलते हैं हम पेज नंबर सेकंड।
पेज नंबर सेकंड कह रहा है, इसके वाक्य कैसे होते हैं? तो देख लो बच्चों, मेरे लाडलो, कैसे वाक्य? वाक्य होते हैं हमारे इसके इस प्रकार के। आपने आज तक इस आर एम की कोई क्लास नहीं देखी है तो ये क्लास आपके लिए सुपर बिंदास होने वाली है। इस आर एम आपके लिए बिल्कुल शुरू से। तो इसमें वाक्य होते हैं कैसे? मैं तैयार हूँ, इस तालाब का पानी साफ़ नहीं है। दिखाई दे रहा है ना? है, हूँ, है है और है और है और इसमें है। ठीक है, आपको दिखाई दे रहा होगा, क्या बिहार एक समृद्ध राज्य है? इस राज्य का नाम हरियाणा क्यों है? कोयला काला होता है, चालाक आदमी सावधान रहा करता है। क्या अंबानी गौतम अडानी से नाराज़ रहा करता है? इस तरह के वाक्य हम आपको इसी के अंदर बनवाएँगे। आपने कहीं पर भी पढ़ा हो कि जैसे कि हम बताते होता है कि ता है, ती है, ते है, प्रेजेंट इन डेफिनेट में जाएँगे, हम उस बात को भी बताएँगे कि इसमें ये होता है वाले वाक्य, करता है वाले वाक्य, और इसमें करता है वाले वाक्य क्यों आ रहे हैं, इसमें रहा क्यों आ रहा है, हम इन बातों को भी तुम्हें क्लियर करा देंगे आज। तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखें। आपने वाक्य देख लिए, इसमें इस तरह के वाक्य क्लियर कराएँगे हम, इसमें इस तरह के वाक्य आते हैं। आगे चलते हैं पेज नंबर थ्री पर। क्या है? पहचान। तो पहचान क्या थी हमारी? हिंदी के इन वाक्यों के अंत में, इन वाक्यों की सबसे बड़ी खास बात यह है, इनमें क्रिया नहीं पाई जाती। क्या नहीं पाई जाती? इनमें क्रिया नहीं होती है, क्योंकि ये वर्ब टू भी चल रही है, इसमें इज आर एम का प्रयोग करना सीखेंगे। तो पहचान क्या है? हिंदी के इन वाक्यों के अंत में क्या पाया जाता है? है, हूँ, हो आदि शब्द पाए जाते हैं, वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। हिंदी के इन वाक्यों के अंत में हैं, हूँ, हो आदि शब्द पाए जाते हैं, वो वाक्य मेरे प्यारे बच्चों इज आर एम के कहलाते हैं। अब कह रहा है आपसे साधारण वाक्यों को बनाने के नियम। तो सबसे पहले हमारे पास जो वाक्य होते हैं वो साधारण ही होते हैं, जिन्हें हम अंग्रेज़ी की भाषा में अफर्मेटिव के नाम से जानते हैं। तो अब हम बात करते हैं साधारण वाक्यों को बनाने की। तो इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ बच्चों लिखते चलो साथ में, इन वाक्यों की नोट्स बना लो, काम आएगा। इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ, इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ क्या होती हैं?
इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ इज आर एम होती हैं। इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ इज आर एम होती है। इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ इज आर एम होती है। इन वाक्यों की सहायक क्रियाएँ इज आर एम होती है। एक वचन कर्ता के साथ, किसके साथ? एक वचन। मैं बातों को कई कई बार रिपीट कराऊँगा तुम्हें, जिससे तुम्हें इस क्लास के बाद किसी दूसरे व्यक्ति की क्लास ना देखनी पड़े। एक वचन कर्ता के साथ, एक वचन कर्ता के साथ हम किसका प्रयोग? इसका प्रयोग। बहुवचन कर्ता के साथ, कौन से वचन? बहुवचन कर्ता के साथ, बहुवचन कर्ता के साथ हम किसका प्रयोग? हम करते हैं आर का प्रयोग। बहुवचन कर्ता के साथ आर का प्रयोग, बहुवचन कर्ता के साथ आर का प्रयोग, बहुवचन कर्ता के साथ आर का प्रयोग, एक वचन कर्ता के साथ इज का प्रयोग, बहुवचन कर्ता के साथ आर का प्रयोग, तथा आई के साथ, तथा आई के साथ, तथा आई के साथ हम किसका प्रयोग करते हैं? एम का प्रयोग करते हैं। एम का आई के साथ एम का प्रयोग करते हैं। आई के साथ एम का प्रयोग करते हैं। ठीक है, अब आती है बात इनको बनाने की। तो इन वाक्यों में, इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, सबसे पहले किसकी अंग्रेजी? सबसे पहले कर्ता, उसके बाद इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, उसके बाद सहायक क्रिया, उसके बाद बच्चों क्या आती है? सहायक क्रिया, उसके बाद बच्चों आती है सहायक क्रिया। ठीक है, सहायक क्रिया कौन सी है? सहायक क्रिया इसकी आपको बच्चों बताएँ, is are am, is are am. ठीक है, और इज आर एम कैसे आती हैं? वो आती हैं आपकी बच्चों कर्ता के अनुसार। इज आर एम कर्ता के अनुसार आती हैं बच्चों मेरे। इज आर एम कर्ता के अनुसार। सब इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, उसके बाद सहायक क्रियाएं, इज आर एम कोई भी एक कर्ता के अनुसार। ठीक है, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद हमारी आती है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है। ठीक है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, क्या है एग्जाम्पल? मैं, मैं आदमी हूं। मैं क्या हूं? आदमी हूं। मैं आदमी हूं, ठीक है, मैं आदमी हूं। तो सबसे पहले कर्ता। अब बात करते हैं, अगर आपको नहीं पता कि कर्ता क्या है, कर्ता को कैसे पहचानोगे? तो कर्ता को पहचानने के लिए, किसको पहचानने के लिए? कर्ता को पहचानने के लिए वाक्य में कौन लगा दो। वाक्य में क्या लगा दो? कौन। अगर अंग्रेजी के वाक्य हैं तो उनमें लगा दो हु। कर्ता निकालना है आपको बाहर तो उसमें लगा दो हु अंग्रेजी के में, और हिंदी के वाक्य में कर्ता बाहर निकालना है तो लगा दो वाक्य में कौन, ठीक है। तो जैसे मैं यहां पर एक यूज करूं, कौन आदमी है, ठीक है, कौन आदमी है, कौन के अनुसार तो है आएगा, तो आंसर निकल के आता है मेरा मैं। क्या आता है निकल कर आंसर? मैं। तो मैं की अंग्रेजी क्या होती है? मैं की अंग्रेजी होती है आई, क्योंकि मैंने आपको बताया इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, सबसे पहले कर्ता, उसके बाद सहायक क्रिया। सहायक क्रिया क्या? आई के साथ एम का प्रयोग, आई के साथ एम, तो सहायक क्रिया I am. उसके बाद आदमी कितने? एक, I am a man. जहां पर एक की सेंस हो वहां पर आर्टिकल ए का प्रयोग कर देते हैं, ठीक है। तो I am a man, मैं एक आदमी हूं। I am a man, मैं एक आदमी हूं। उसके बाद इसके लिए हम दिखा देते हैं आपको और बहुत सारे सेंटेंस जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। मैं एक आदमी हूं, जैसे दूसरा है सेकंड, तुम एक लड़के हो, तुम एक लड़के हो, ठीक है। बनाने के नियम पढ़ लो, बनाना सभी का एक ही तरह से है। तुम एक लड़के हो, तुम की अंग्रेजी क्या होती है बच्चों? तुम की अंग्रेजी होती है यू। उसके बाद में लड़के हो, होने की क्या होती है? तुम के साथ तुम होता है बहुवचन, तो तुम के साथ अंग्रेजी आती है यू आर. क्या आती है? यू आर, सहायक क्रिया। सबसे पहले कर्ता, उसके बाद सहायक क्रिया, उसके बाद क्या आता है? बाकी की अंग्रेजी। बाकी क्या बचा? एक लड़का, तो you are a boy, you are a boy, you are a boy. इस तरीके से हम बना लेते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आगे बताऊं तुम्हें एक तीसरा एग्जाम्पल।
एग्जाम्पल नंबर तीन, वो क्या है कि जैसे यह तालाब है, यह क्या है भैया? यह तालाब है, ठीक है, यह तालाब है। तो यह तालाब है क्या बनेगी? देखो यह की क्या होती है? दिस. यह की क्या होती है अंग्रेजी? दिस. यह की होती है दिस. उसके बाद है, कितने तालाब हैं? एक। तो एक वचनकर्ता के साथ इज का प्रयोग। दिस इज क्या है वो? तालाब। दिस इज आ क्या हो जाएगी तालाब की? Pond. This is a pond, यह एक तालाब है। दिस इज ए पॉन्ड. उसके बाद हम बात करते हैं आगे इससे नेक्स्ट टाइप की, जिसका नाम है नकारात्मक वाक्य, यानी कि बोलते हैं हम इसको निगेटिव सेंटेंसेस। क्या बोलते हैं हम इसे? बोलते हैं निगेटिव सेंटेंसेस, ठीक है। तो लाडलो बच्चों, अब पढ़ते हैं हम निगेटिव सेंटेंसेस। अगर आपको सिंपल समझ में ना आया हो तो इसमें हम सिंपल के और फीचर्स भी पढ़ाएंगे, उसमें आपका सिंपल बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सिंपल को एकदम शुरू से लेकर लास्ट तक बिल्कुल क्लियर, ठीक है। अब हम बात करते हैं नकारात्मक वाक्यों को बनाने के नियम। तो इन वाक्यों को बनाने के नियम क्या है? पहले तो इनकी सुन लो पहचान। इनकी पहचान कैसे करोगे आप, कौन सा वाक्य नकारात्मक है? तो नकारात्मक बोलते हैं मनाही को, मना करने को। जिन वाक्यों में मना करने की सेंस आए उन वाक्यों को बोलते हैं नकारात्मक वाक्य। तो जिन वाक्यों में मना करने की सेंस आती है, जैसे कि इन वाक्यों के बीच में क्या शब्द पाया जाएगा? नहीं शब्द पाया जाता है। इन वाक्यों के बीच में नहीं शब्द पाया जाता है, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं इस बात को, साथ में पेंसिल लेके उतारते रहो। इन वाक्यों के बीच में, इन वाक्यों के बीच में क्या पाया जाता है आपका? नहीं शब्द पाया जाता है। इन वाक्यों के बीच में नहीं शब्द पाया जाता है। इन वाक्यों के बीच में नहीं शब्द पाया जाता है, नहीं शब्द पाया जाता है। जिसकी अंग्रेजी नॉट, क्या भैया? जिसकी अंग्रेजी नॉट, नहीं की अंग्रेजी क्या होती है? जिसकी अंग्रेजी नॉट, जिसकी अंग्रेजी नॉट किसके बाद? सहायक क्रिया। जिसकी अंग्रेजी नॉट सहायक क्रिया। और सहायक क्रिया क्या होती है हमारी? सहायक क्रिया होती है इज, आर और एम। सहायक क्रियाएं is, are, am, is, are और एम, जिसकी अंग्रेजी नॉट, सहायक क्रियाएं इज, आर, एम के तुरंत बाद, किसके बाद? Is R M के तुरंत बाद आती है। Is R M के तुरंत बाद आती है। Is R M के तुरंत बाद आती है, ठीक है। अब आते हैं हम इसके बनाने के नियमों पर। इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, इन वाक्यों में, इन वाक्यों में क्या? इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, सबसे पहले कर्ता। इन वाक्यों में सबसे पहले हम किसका प्रयोग करते हैं? इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, उसके बाद, उसके बाद, कर्ता के बाद क्या करते हैं हम? उसके बाद सहायक क्रिया, उसके बाद सहायक क्रिया, ठीक है, उसके बाद सहायक क्रिया। और सहायक क्रिया कैसे? कर्ता के अनुसार सहायक क्रिया, और कैसे? कर्ता के अनुसार सहायक क्रिया, कर्ता के अनुसार सहायक क्रिया, कर्ता के अनुसार, ठीक है, सहायक क्रिया कर्ता के अनुसार। इन वाक्यों में सबसे पहले कर्ता, उसके बाद सहायक क्रिया कर्ता के अनुसार, ठीक है। फिर नहीं की अंग्रेजी नॉट, फिर क्या? फिर नहीं की अंग्रेजी नॉट, फिर नहीं की अंग्रेजी नॉट, फिर नहीं की अंग्रेजी नॉट, नहीं की अंग्रेजी नॉट, ठीक है, फिर नहीं की अंग्रेजी नॉट, तथा उसके बाद, तथा उसके बाद, उसके बाद क्या होता है भैया मेरे? उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है। उसके बाद आती है भैया हमारे बाकी की अंग्रेजी, ठीक है, जो भी बाकी बचता है उसकी अंग्रेजी आती है। इन वाक्यों में सबसे पहले क्या? कर्ता, उसके बाद सहायक क्रिया, तथा उसके बाद नहीं की अंग्रेजी नॉट, तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है। जैसे कि एग्जाम्पल देख लेते हैं हम एक छोटा सा। इस तालाब में पानी नहीं है, ठीक है, इस तालाब में पानी नहीं है। देखो तालाब की केवल पहचान बताई जा रही है, इसमें कोई क्रिया नहीं है, इसमें पानी का भरना नहीं पाया जाता, इसमें क्या पाया जा रहा है? ओनली केवल और केवल पहचान बताई जाती है ऐसे वाक्यों में। तो ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है भैया आपसे कि इस तालाब में पानी नहीं है, तो क्या है वो? उसकी तालाब की पहचान बता रहा है कि ये जो तालाब है उसमें पानी नहीं है, इस तालाब में पानी नहीं है। तो क्या हो जाएगा? तो इसे बनाएंगे हम देयर का प्रयोग करके, ठीक है, there ठीक है, देयर के साथ इसमें आएगा फिर इस तालाब के लिए एक वचन है तो देयर इज नॉट, ठीक है, और फिर क्या, कौन नहीं है, पानी, तो there is not water, there is not water, तो इस क्या नहीं है, पानी नहीं है। अभी देखो कौन नहीं है, पानी नहीं है, तो पानी को सब्जेक्ट का रूप ना ले, लेकर हमने देयर को बना लिया, तो देयर इज नॉट वाटर, क्या, कहां पर, in this pond, in this pond, in this pond, ठीक है, तो there is not water in this pond, इस तालाब में पानी नहीं है, इस तालाब में पानी नहीं है। और हम वाक्य देख लेते हैं एग्जाम्पल के रूप में, जैसे कि एक वाक्य और देखते हैं फोर्थ नंबर, जैसे कि तुम, ठीक है, खुश नहीं हो, तुम खुश नहीं हो, तुम खुश नहीं हो, ठीक है, तो तुम खुश नहीं हो, इसे कैसे बनाएंगे, इसे बनाएंगे मेरे भैया, ठीक है, सबसे पहले कर्ता, कर्ता क्या है, तुम, तुम की अंग्रेजी यू, उसके बाद सहायक क्रिया कर्ता के अनुसार यू आर, खुश क्या होगी तुम्हारी, यू आर, आर हो गया हो, उसके बाद नहीं की अंग्रेजी नॉट, तो you are not, you are not, और खुश की क्या होती है, हैप्पी, तुम खुश नहीं हो, यू आर नॉट हैप्पी, तुम खुश नहीं हो। उसके बाद आगे हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल नेक्स्ट है आपका, ये था आपका सेकंड फोर्थ, अब देख लेते हैं फिफ्थ नंबर पे, तुम खुश नहीं हो के बाद में जैसे पांचवें नंबर पे देखते हैं कि मैं तैयार नहीं हूं, मैं तैयार नहीं हूं, ठीक है। जैसे आप स्कूल जा रहे हो, स्कूल जाते हुए आपसे किसी ने कहा कि आओ रेस करोगे, तो तुम क्या रेस करने लग जाओगे? नहीं ना, तो तुम उस टाइम क्या कहोगे, मैं तैयार नहीं हूं। और मैं तैयार नहीं हूं को किसमें बोलेंगे, अंग्रेजी में। सबसे पहले कर्ता, कर्ता क्या है, आई, उसके बाद सहायक क्रिया, सहायक क्रिया क्या है, एम, उसके बाद कर्ता के अनुसार सहायक क्रिया, उसके बाद नहीं की अंग्रेजी नॉट, आई एम नॉट, उसके बाद तैयार की क्या होती है, ready, I am not ready, ठीक है। तो जैसे ही कोई आपसे पूछे कि क्या तुम रेस करोगे, फटाक से क्या कहना, I am not ready, I am not ready, ठीक है।
उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट वाक्यों की तरफ, जिसका नाम है हमारा इंटेरोगेटिव। क्या नाम है? इंटेरोगेटिव। जैसा कि इंटेरोगेटिव के नाम से पता लग रहा है कि ये क्या निकालेगा, ये निकालेगा तुम्हारी इंटेरोगेशन। ये ये पूछेगा तुम्हारे घर का पता, ये पूछेगा तुमसे तुम्हारे किसका पता, तुम्हारे पापा का नाम, ये पूछेगा तुम्हारी मम्मी का नाम, ये करेगा तुम्हारी इंटेरोगेशन बहुत अच्छे तरीके से। तो आज हम पढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट हमारा इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। क्या होता है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस? ये क्या करते हैं? ये करते हैं हमारी जांच पड़ताल। ये प्रश्न पूछते हैं। ये क्या पूछते हैं? प्रश्न। ये क्या करते हैं? प्रश्न पूछते हैं। ये प्रश्न पूछने का काम करते हैं। क्या कहलाते हैं? इंटेरोगेटिव। ये प्रश्न पूछते हैं। अब इंटेरोगेटिव की बात कर ली जाए थोड़ा डीपली, तो नंबर एक इंटेरोगेटिव होता है हमारा कौन सा? सिंगल इंटेरोगेटिव। कौन सा होता है भैया हमारा? सिंगल इंटेरोगेटिव। कौन सा होता है भैया? सिंगल इंटेरोगेटिव। सिंगल इंटेरोगेटिव, ठीक है भैया, हमारा होता है नंबर एक single interrogative sentences, single interrogative sentences, ठीक है। उसके बाद नंबर दो होता है हमारा, नंबर दो कौन सा होता है? डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। क्या होता है हमारा? Double interrogative interrogative sentences, double interrogative sentences. Number एक होता है हमारा सिंगल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, नंबर दो होता है double interrogative sentences. Single interrogative sentences को बोलते हैं हम यस बटे नो टाइप, यस बटे नो टाइप, ठीक है। और इसको बोलते हैं डब्ल्यू एच टाइप। कौन सा टाइप? डब्ल्यू एच टाइप, ठीक है, डब्ल्यू एच टाइप। अब हम इन दोनों की बात कर लेते हैं, मैं तुम्हें बता देता हूं। ये पूछते हैं हमसे प्रश्न, ठीक है। पहला वाला जो है वो यस और नो में क्वेश्चन पूछता है, तो इसे बोल देते हैं वाई ई एस और एन ओ टाइप, ठीक है। तो ये क्या होता है? सिंगल इंटेरोगेटिव। देखो ये वाक्य क्या से शुरू होते हैं, तो इनकी बेसिकली पहचान क्या, क्या से शुरू होने वाले वाक्य सिंगल इंटेरोगेटिव के अंदर आते हैं। तो ये वाक्य किससे शुरू होंगे? क्या से। वो प्रश्न पूछेंगे पहले ही आपसे, और इंग्लिश में स्टार्ट किससे होंगे? Helping verb is are am से। तो ये क्या होते हैं? क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी जब भी क्या आ जाए व्हाट नहीं लगाते। क्या से जब शुरू हो और क्या की अंग्रेजी क्या नहीं लगाते, व्हाट नहीं लगाते, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार, सहायक क्रिया कब? कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार। अभी तक हम पढ़ते हैं सबसे पहले कर्ता की अंग्रेजी, अब क्या है? कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार सहायक क्रिया, उसके बाद कर्ता, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है तथा इनके सबसे लास्ट में क्वेश्चन मार्क, प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दिया जाता है। बात करते हैं डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। कौन से इनके? डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। तो ये क्या होते हैं? इन वाक्यों के बीच में क्या, क्यों, कब, कहां, कैसे, इन वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द जैसे क्या, क्यों, कब, कहां, कैसे, किसका, किसकी आदि शब्द पाए जाते हैं, वो वाक्य डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस कहलाते हैं। इन वाक्यों को बनाने में क्या करते हैं? इन वाक्यों में सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द क्या, क्यों, कब, कहां, कैसे, किसका, किसकी आदि की अंग्रेजी सबसे पहले, जो सा भी वर्ड दे रखा हो उसकी अंग्रेजी सबसे पहले, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी सबसे पहले, उसके बाद सहायक क्रिया कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार, उसके बाद कर्ता, उसके बाद कर्ता, फिर उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है। उसके बाद हम बात करते हैं, अब इनको आगे तुम्हें लिखवाता हूं। नंबर एक कौन सा होता है हमारा? हमारा होता है नंबर एक सिंगल इंटेरोगेटिव और नंबर दो होता है हमारा डबल इंटेरोगेटिव। इसे बोलते हैं डब्ल्यू एच टाइप, इसको बोलते हैं यस नो टाइप। ठीक है, बात करते हैं आगे सिंगल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। तो हम इसे लिख लेते हैं, कॉपी पेंसिल लो और साथ साथ लिखने स्टार्ट कर दो। क्या है? क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में, क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में, क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी, क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी, किसकी अंग्रेजी? क्या की अंग्रेजी, क्या की अंग्रेजी, क्या नहीं लगाते? व्हाट नहीं लगाते। क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी क्या नहीं लगाते? हम व्हाट नहीं लगाते। क्या की अंग्रेजी होती क्या है? क्या की अंग्रेजी होती है व्हाट। हम व्हाट नहीं लगाते, व्हाट नहीं लगाते। क्या की अंग्रेजी व्हाट नहीं लगाते, बल्कि उसके स्थान पर क्या करते हैं हम? बल्कि उसके स्थान पर, बल्कि उसके स्थान पर बल्कि उसके स्थान पर, ठीक है, क्या सहायक क्रिया, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया, ठीक है, सहायक क्रिया। कैसे? सहायक क्रिया, ठीक है। सहायक क्रिया क्या होती है? सहायक क्रिया होती है हमारी इज आर और एम। सहायक क्रिया होती है हमारी इज आर और एम, ठीक है, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया इज आर एम। सहायक क्रियाएं कौन सी? इज आर एम, ठीक है, इज आर एम, सहायक क्रियाएं इज आर एम। देखो क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी वॉट नहीं लगाते, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया कर्ता से पहले, सहायक क्रिया कौन सी? इज आर एम, ठीक है, किससे पहले? कर्ता से पहले, कर्ता से पहले, कर्ता से पहले, ठीक है। और कर्ता को कैसे ढूंढते हैं? हु लगाकर, हिंदी में कौन लगाकर, तो कर्ता से पहले और कर्ता के अनुसार, कर्ता के अनुसार, ठीक है, कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार, ठीक है। तो क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी वॉट नहीं लगाते, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया इज आर एम, कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार, फिर कर्ता, क्या आता है फिर? फिर कर्ता, फिर कर्ता, फिर कर्ता तथा उसके बाद, तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, बाकी की अंग्रेजी आती है, ठीक है, बाकी की अंग्रेजी आती है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, ठीक है, आती है, आती है, ठीक है। अगर मैं कहूं आपसे एग्जाम्पल, बाकी की अंग्रेजी आती है तथा सबसे लास्ट में, तथा सबसे अंत में, तथा सबसे अंत में हम क्या लगा देते हैं? तथा सबसे अंत में हम प्रश्नवाचक चिन्ह, तथा सबसे अंत में हम क्या लगाते हैं? अंत में हम क्या लगाते हैं भैया मेरे? प्रश्नवाचक, क्या करते हैं? प्रश्नवाचक, यानी कि जो प्रश्न पूछते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह, प्रश्नवाचक चिन्ह हम क्या लगाते हैं? प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ठीक है भैया, एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार। एग्जाम्पल क्या क्या है आपके लिए? एग्जाम्पल हैं जैसे कि क्या से तो वाक्य शुरू होगा ही होगा, सिंगल इंटरोगेटिव है, तो क्या, क्या आया, क्या मैं, ठीक है, क्या मैं तुमसे, क्या मैं तुमसे नाराज हूं, क्या मैं तुमसे नाराज हूं। ठीक है, इसमें हिंदी में भी प्रश्नवाचक शब्द चिन्ह पाया जाता है। तो मैंने बताया क्या से शुरू होने वाले वाक्यों में क्या की अंग्रेजी व्हाट नहीं लगाते, बल्कि उसके स्थान पर सहायक क्रिया is are am कर्ता। कौन तुमसे नाराज है? मैं। कर्ता आया मेरा मैं, कर्ता से पहले सहायक क्रिया, तो कर्ता की अंग्रेजी अगर यहां आएगी तो कर्ता से पहले सहायक क्रिया, और कैसे? कर्ता के अनुसार, कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार, कर्ता कौन? मैं, मैं के अनुसार सहायक क्रिया क्या होगी हमारी? एम, एम क्या होगी भैया हमारी? एम। कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार, उसके बाद फिर है कर्ता, फिर क्या आता है हमारा? एम आई, फिर आता है कर्ता, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी। तो एम आई क्या नहीं हूं मैं तुमसे? नाराज। नाराजगी क्या होती है? एनोइड, ठीक है, A double N O Y E D, annoyed. मैं तुमसे क्या नहीं हूं? I am, I am annoyed, किससे? तुमसे। I am annoyed with you, ठीक है, I am annoyed with you, क्या मैं तुमसे नाराज नहीं हूं, मैं तुमसे नाराज नहीं हूं, कैसे बना दोगे? I am not annoyed with you, I am not annoyed with you. ठीक है, आगे चलते हैं हम। आगे क्या है? आगे है हमारा इसके बाद डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। क्या है हमारा? Double interrogative sentences. Double interrogative को पढ़ लेते हैं एक बार। क्या है? इन वाक्यों के बीच में, बताया था ना, इन वाक्यों के बीच में, इन वाक्यों के बीच में, इन वाक्यों के बीच में कौन? इन वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द, कौन से शब्द? प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक शब्द। इन वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द कौन कौन से प्रश्नवाचक शब्द हैं आपके? क्या प्रश्नवाचक शब्द क्या है? क्या, क्यों, क्या, क्यों, कब, कब, क्या आता है? कब, क्या, क्यों, कब, कहां, कैसे, क्या, क्यों, कब, कहाँ, कैसे, किसका, क्या है, किसका, क्या, क्यों, कब, कहाँ, कैसे, किसका, किसकी, किसका, किसकी, ठीक है, ठीक है, आदि शब्द और भी होते हैं, आदि शब्द पाए जाते हैं। इन वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द जैसे क्या, क्यों, कब, कहाँ, कैसे, किसका, किसकी आदि शब्द पाए जाते हैं। क्या करे जाते हैं? पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। इन वाक्यों के बीच में क्या, क्यों, कब, कहाँ, कैसे, किसका, किसकी आदि शब्द पाए जाते हैं। वो वाक्य कौन से होते हैं? डबल इंटरोगेटिव होते हैं। इन वाक्यों को बनाने के नियम, क्या करने के नियम? बनाने के नियम। तो बनाने के नियम सुन लो भैया, बनाने के नियम, ठीक है। डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के नियम क्या हैं? इन वाक्यों में सबसे पहले, इन वाक्यों में सबसे पहले, इन वाक्यों में सबसे पहले, सबसे पहले, इन वाक्यों में सबसे पहले क्या आता है? प्रश्नवाचक। क्या आता है हमारा भैया? प्रश्नवाचक। और प्रश्नवाचक शब्द कौन से थे? ये वाले। इन वाक्यों में सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, इन वाक्यों में सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, उसके बाद प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, उसके बाद प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिखने के बाद उसके बाद क्या आता है? सहायक क्रिया, उसके बाद सहायक क्रिया, उसके बाद हमारी आती है सहायक क्रिया। सहायक क्रिया कौन सी? Is are am. सहायक क्रिया कब? कर्ता से पहले। क्या आती है? कर्ता से पहले, कर्ता से पहले यानी कि सब्जेक्ट से पहले। और कैसे? कर्ता के अनुसार। भैया कर्ता के पहले और कर्ता के अनुसार, ठीक है। सहायक क्रिया कैसे? कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार, ठीक है। कर्ता से पहले, कर्ता के अनुसार, ठीक है। उसके बाद कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार, फिर आता है कर्ता, फिर आता है हमारा क्या? फिर कर्ता, फिर कर्ता, उसके कर्ता के अनुसार फिर कर्ता, तथा उसके बाद, तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, तथा उसके बाद, बाकी की अंग्रेजी आती है, बाकी की अंग्रेजी आती है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, ठीक है, उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है? आ, तुम पागल क्यों हो, तुम पागल क्यों हो, ठीक है। उसके बाद हम बनाएँगे इसे। सबसे पहले हमें दिखाई दे रहा प्रश्नवाचक शब्द, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी सबसे पहले, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी क्यों की क्या होती है? प्रश्नवाचक शब्द है क्यों, क्यों की अंग्रेजी होती है वाई। क्या होती है भैया हमारी? वाई। वाई के बाद सहायक क्रिया कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार, कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार, कर्ता से पहले सहायक क्रिया क्या होती है? तुम के अनुसार सहायक क्रिया आएगी आर। क्या आएगी भैया? Why are. उसके बाद कर्ता, कर्ता क्या है हमारा? Why are you. कर्ता को ढूंढना हो तो कैसे? कौन पागल है? क्या आया? तुम। तो why are you, why are you. पागल की क्या होती है? फूल। वाई are you फूल, ठीक है। और सबसे लास्ट में क्वेश्चन मार्क, चाहे फुलिश लिख दो चाहे फूल लिख दो, कोई समस्या नहीं इसमें, ठीक है। ये है आपका डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के नियम। एक बार दोबारा रिकॉल करा देता हूं आपको, क्या है रिकॉल कराने में। इन वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द जैसे क्या, क्यों, कब, कहां, कैसे, किसका, किसकी आदि शब्द पाए जाते हैं, जिसकी अंग्रेजी सबसे पहले आती है। इन वाक्यों में सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, उसके बाद सहायक क्रिया, उसके बाद सहायक क्रिया कर्ता से पहले कर्ता के अनुसार, फिर कर्ता तथा उसके बाद बाकी की अंग्रेजी आती है। जैसे एग्जाम्पल, तुम पागल हो, why are you fool, why are you fool, तुम मूर्ख क्यों हो, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास, अभी हमारे खत्म हुए हैं नॉर्मल, ठीक है। अब हम बात करते हैं सम स्पेशल फीचर्स, ठीक है। Is are am, इसका नाम नहीं है हैं, हूं, हो, इसका नाम इज आर एम नहीं है, ठीक है। अब हम इसमें पढ़ेंगे जैसे कि कुछ पहचान, जैसे कि ता है, क्या पढ़ेंगे भैया, जैसे कुछ पढ़ेंगे हम इसमें, ता है, ती है, आपने पढ़ा होगा प्रेजेंट इंडेफिनिट, उसमें क्या होता है, उसमें भी तो कहते हैं ता है, ती है, ते है, ताहू। इसमें मैं तुम्हें इस आर में पढ़ाऊंगा, ता है, ती है, ते है, ता है, ती है, ते है, ताहू, ठीक है। हम पढ़ाएंगे आज इस आर एम में आपको ता है, ती है, ते है, ताहू, ठीक है। किसमें, इस आर एम के अंदर। साधारण वाक्यों को बनाने के नियम, नियम सब कुछ समान है जैसे पहले थे, इसमें बस वाक्य बदलेंगे थोड़े से। इसमें क्या वाक्य बदलेंगे, देखो हम नियम सभी पढ़ चुके हैं, हमने नियम सगरे पढ़ लिए हैं। हमने नियम कौन कौन से पढ़े, हमने देखो नियम पढ़े हैं आपके, हमने पढ़ा सबसे पहले कौन सा, सिंपल साधारण, ठीक है। हमने पढ़ी पहले पहचान इज आर एम की, है हूं हो अंत में पाया जाता है, वो वाक्य इज आर एम के कहलाते हैं। इसका प्रयोग एक वचन के साथ, आर का प्रयोग बहुवचन के साथ तथा आई के साथ एम का प्रयोग किया जाता है। फिर हमने पढ़े वाक्य, वाक्य में क्या था, इस तालाब का पानी साफ नहीं है। क्या बिहार एक समृद्ध राज्य है, इस राज्य का नाम हरियाणा क्यों है। अब उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा कोयला काला होता है। तो इस प्रकार के सेंटेंसों को पढ़ने के लिए हम आते हैं सम स्पेशल फीचर्स में। मैं आपको बताऊं, इस आर एम का जो बेसिकली वर्क होता है वो होता है केवल पहचान को बताना, केवल पहचान को बताना। तो जैसे कि अगर इसमें कोई वाक्य ऐसा है जिसमें क्या बताई जाए, जिसमें बताई जाए केवल पहचान, क्या बताई जाए, पहचान, ठीक है। जैसे मैं आपसे एक वाक्य कहूं पहला, ठीक है, आप अंतर खुद कर लेना, खुद पता लग जाएगा। जैसे तुम काले हो, तुम काले हो, ठीक है, तुम काले हो। तो कभी-कभी लोग तुम्हें फंसाने के लिए कैसे कैसे सेंटेंस देंगे, तुम काले, तुम काले होते हो, तुम काले होते हो, ठीक है। या इसे बनाएंगे कैसे, तुम काले हो, तुम के इंग्लिश यू, उसके बाद यू के अनुसार सहायक क्रिया आर, उसके बाद काले की ब्लैक, यू आर ब्लैक, ठीक है। अब तुम काले होते हो, होना मतलब पहचान का बताना ही तो है, इसमें भी तो यही बताई जा रही है कि तुम कैसे हो, तुम्हारा रंग काला है। इसमें भी क्या बताई जा रही है, इसमें बताई जा रही है तुम्हारा रंग कैसा है, तुम्हारा रंग है काला।
इसमें भी अगर पहचान बताई जा रही है तो क्या होगा? तुम काले होते हो तो you are black, you are black, ठीक है। आगे चलते हैं। अब है हमारा नकारात्मक आ गया इसमें। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं तुम्हें नकारात्मक नहीं, मैं सिंपल में ही दिखाना चाहता हूं। क्या, जैसे मैं तुम्हें एक एग्जांपल दूं, एक एग्जांपल ले लो, जैसे बड़ा बेहतरीन सा क्या है एग्जांपल, देखो तोता हरा है, तोता हरा है, ठीक है, तोता हरा है, ओके, तोता हरा क्या है, होता है, तोता हरा होता है, ठीक है। तोते का रंग हरा है, तोते का रंग हरा है, तोते का रंग हरा होता है, ठीक है, तोते का रंग हरा होता है। अब इन चारों सेंटेंस को आप कंपेयर करो, ठीक है। कंपेयर कैसे करोगे? कंपेयर करोगे ऐसे, तोता हरा है, अगर सपोज करो तोता हरा है तो इसका मतलब होगा parrot, parrot is green, parrot is green, क्या है? तोता हरा है। दूसरा क्या है? तोता हरा होता है, इसमें भी तो तोते की पहचान बताई जा रही है। और पहचान कैसे बता रहे हैं? ता है, ती है, ते है लगाकर तुमको केवल डराया जा रहा है, तुमको कुछ नहीं करा जा रहा, तुमको केवल अपने मार्ग से भटका रहे हैं। क्या ये दिखाकर ता है, ती है, ते है, डरना नहीं है बच्चों। क्यों? क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट क्या कहता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट कहता है मुख्य क्रिया के अंत में ता है, ती है, ते है आना चाहिए। यहाँ पे तो मुख्य क्रिया है ही नहीं, यहाँ पे कोई क्रिया है ही नहीं, यहाँ पे तो केवल is R M simple पढ़ रहे हैं हम। तो इसमें होना, होना मतलब उसकी पहचान को दर्शा रहा है, उसमें कोई उसका ऐसा नहीं कि वो पेंट का डिब्बा लेके घूम रहा है। जैसे तुमने कहा तोता हरा होता है, तोते ने पेंट कर लिया, तोता पीला होता है, तोते ने पेंट कर लिया, ऐसा कुछ नहीं है। उसमें क्या है, तोते की केवल पहचान बताई जा रही है। तो जब भी तुम्हें ऐसे सेंटेंस बताए जाएँ, तोता हरा होता है, मेरा नाम विशाल होता है, तुम्हारा नाम ये होता है, उसका नाम वो होता है। देखो मेरा नाम विशाल है और मेरा नाम विशाल होता है, तो दोनों बातों में क्या अंतर है? मेरा नाम विशाल है, इसमें मेरी पहचान है, और मेरा नाम विशाल होता है, इसमें भी मेरी पहचान है। वो भी तो यही बताना चाह रहा है कि भैया ये जो आदमी खड़ा है तुम्हारे सामने, इसका नाम विशाल है, मेरा नाम विशाल होता है, मेरा नाम विशाल रहता है, मैं विशाल हूं। बात तो एक ही है, मेरा नाम विशाल है, मैं विशाल हूं, मेरा नाम विशाल है, मैं विशाल होता हूं, मेरा नाम विशाल रहता है। ये सब बातें एक ही है और इन सभी का एक ही answer, I am Vishal, I am Vishal. वैसे ही आप कैसे करोगे, parrot is green, parrot is green, तोता हरा रह, होता है, तो इसमें भी क्या सेम, पैरट इज ग्रीन, क्या हो जाएगा भैया, parrot is green, parrot is green, ठीक है। उसके बाद तोते का रंग हरा है, तो देखो इसमें भी तो कलर बताया जा रहा है, तो पैरट्स कलर करो या पैरट इज ग्रीन लिखो, बात तो एक ही है ना, बात तो वही बताना चाह रहे हैं जो इसमें है। पैरट इज ग्रीन, तोते का रंग हरा होता है, उसकी भी बात वही है, पैरट इज ग्रीन। आप चाहे लिख लो पैरट अपोस्ट्रोफ एस लगा के पैरट्स कलर इज ग्रीन, बात तो एक ही है ना कि तोते के रंग की विवेचना की जा रही है। तो इन वाक्यों में क्या, इन वाक्यों में ऐसे ऐसे देंगे जिसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट घुस गया होगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट घुस गया होगा, पर वो होगा नहीं उसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट।